आई सुनते हैं उपन्यास कटोरा भरखोन का भाग दोसरा बिर्सिंग तारा से विदा होकर बाग के बाहर निकला और सड़क पर पहुँचा इस सड़क के किनारे बड़े बड़े नेम के पेड थे जिनकी डालियों के उपर जाकर आपस में मिले रहने के कारण सड़क पर पूरा अंधेरा था एक तो अंधेरी रात दूसरे बदली चाय हुई तीसरे दुपट्टी घनी पेडों की चाया ने पूरा अंधकार कर रखा था मगर बेर सिंग बराबर कदम बढ़ाय चला जा रहा था जब बाग की हस से दूर निकल गया तो एक आएक पीछे किसी आत्मी के आने की आहटपा कर रुका और फिर मुड़कर देखने लगा मगर कुछ मालूम नहीं पड़ा लाचार पुना आगे बढ़ा प्रंतु चोकर ना रहा क्योंकि उसे दुश्मन के पहुँचने और धोखा देने का पूरा गुमान था आगे थोड़ी दूर और आगे बढ़ने पर वैसा ही हुआ बाइन तरफ से जपटता हुआ एक आदमी आया और उसने अपनी तलवार से बिर्सिंग का काम तमाम करना चाहा मगर हो ना सका क्योंकि वे पहले से ही समला हुआ था हाँ एक हलका सा घाव जरूर लगा जिसके साथ ही उसने भी तलवार खेंच कर सामना किया और ललकारा मगर अफसोस उसके ललकार की आवाज ने उल्टा ही असर किया अर्थात दो आदमी और निकल आए जो थोड़ी ही दूर पर एक पेड़ की आण में छिपे हुए थे अब तीन आदमियों से उसे मुकाबला करना पड़ा बिर सिंग बेशक बहादूर आदमी था तथा उसके अंगों में ताकत के साथ ही साथ चुस्ती और फुर्ती भी थी तलवार बांग पटा और खंजर रित्यादी चलाने में वे पूरा उस्ताद था खराब से खराब तलवार भी उसके हाथ में पड़कर जोहर दिखाती थी और दो एक दुश्मन को जमीन पर गिराए बिना नहीं रहती थी इसमें उसकी जान लेने पर तीन आदमी मुस्त्यत थे तीनों आदमी तीन तरफ से तलवार चला रहे थे मगर वै किसी तरह सहमा और बेधरत तीनों आदमीं की तलवारों को खाली देता और अपना वार करता था थोड़ी देर में उसकी तलवार से जख्मी होकर एक आदमी जमीन पर गिर पड़ा अब केवल दो आदमी रह गए और उन में से भी एक बहुत ही सुस्त और कमजोर हो रहा था लाचार वै अपनी जान बचा कर सामने से भाग गया अब सिरफ एक आदमी उसके मुकाबले में रह गया बेशक ये लड़ाका था और इसने आदे घंटे तक अच्छी तरह से बिर सिंग का मुकाबला किया बलकि इसके हाँ से बिर सिंग के बदन पर कई जखम लगे मगर आखिर को बिर सिंग के अंतिम वार ने उसका सर धर से अलग करके फैंक दिया और वे हाँ पैर पटकता हुआ जमीन पर दिखाई देने लगा अपने दुश्मन के मुकाबले में फत्य पाने से बिर सिंग को खुश होना था मगर ऐसा नहुआ हरारत मिटाने के लिए थोड़ी देर कुवर पेर के नीचे बैठ गया और जब दम का फूलना बंद हुआ तो ये कहता हुआ उठखड़ा हुआ इनी दिनों पर मामला खतम नहीं है जरूर कोई भारी आफ़त आने वाली है अब मैं आगे नहीं बढ़ूँगा बलकि लौट चलूँगा कहीं आसा नहीं हो कि मेरी तरह विचारी तारा को भी दुश्मनों ने घेर लिया हो बिर सिंग जिधर जा रहा था उधर न गया बलकि तारा से मिलने के लिए फिर उसी बाग की तरफ लोटा जहां से रवाना हुआ था थोड़ी देर में मैं बाग के अंदर जा पहुचा और तब सीधी उस बाहरा दरी में चला गया जिसमें तारा के लोंडियां और सक्षियां बैठी आपस में बाते का रही थी बिर सिंग को आते देख सब उठ खड़ी हुई और तारा को उसके साथ ना देख कर उसकी एक सक्षी ने पूछा मेरी तारा बहन को कहा छोड़ा बीर सिंग अरे उसी से मिलने के लिए तो आया हूँ मैं मुझे विश्वास था कि वै इसी जगा होगी सक्षी अरे वै तो आपके साथ थी यहां कब आई बीर सिंग अफसोस सक्षी कुछ समझ में नहीं आता कि क्या मामला हुआ आपने उन्हें कहां छोड़ा बीर सिंग इस से में कुछ कहने का मौका नहीं है एक रोशनी लेकर में साथ हाओ और फिर चारो तरफ बाग में खोजो कि वै कहां है बीर सिंग के कहने से उन औरतों में खलबड़ी पड़ गई और वैं सब घबरा कर इधर उधर दोड़ने लगी दो लोण्डियां लपक कर एक तरफ गई और जल्दी से दो मशाल जला कर ले आई बीर सिंग ने उन दोनों मशाल वालियों के अत्रिक और भी कई लोण्डियों को साथ लिया और बाग में चारो तरफ तारा को खोजने लगा मगर उसका कहीं पताना चला बीर सिंग तारा को ढूंता और घूमता हुआ उसी अंगूर की जाड़े के पास महँचा और एका एक जमीन पर एक लाश देखकर चौट पड़ा उसे विश्वास हो गया कि ये तारा की लाश है बीर सिंग को रुखते देख लोण्डियों ने मशाल को आगे किया और वे बड़े गौर से उस लाश की तरफ देखने लगे बीर सिंग ने समझ लिया था कि ये तारा की लाश है मगर नहीं वे तो एक कमसिन लड़की की लाश थी जिसकी उमर दस वर्ष से जादा की नहीं होगी लाश का सिर नहीं था जिससे पहचाना जाता की कौन है मगर बदन के कपड़े बेश किमती थे हाथ में हीरे का जड़ाओ कड़ा पहड़ा हुआ था उंगलियों में कई अंगूठियां भी थी गर्दन के नीचे जमीन पर गिरी हुई मोती के एक माला भी मौजूद थी बीर चाहे इसका सिर मौजूद ना हो मगर गहने और कपड़ी के तरफ ख्याल करके मैं कह सकता हूँ कि यह हमारे महराज के छोटे लड़के सूरसिंग की लाश है लॉन्डी यह क्या हुआ कौन साहब यहां कैसे आया और इन्हें किस नहीं मारा बी गजब हो गया अब किसी तरह हम लोगों की जान नहीं बसकती जिस समय महराज को खबर होगी कि कौन साहब की लाश बीर सिंग के भाग में पाई गई तो बेशक मैं खूनी ठहराय जाओंगा मेरी बेकसूरी किसी तरह साबित हो ही नहीं सकती और दुश्मनों को भी बात बढ़ाने और दुख देने का मौका मिल जाएगा हाई अब हमारे साथ हमारे रिष्टेदार लोग भी फांसे दे दिये जाएंगे हे इश्वर धरम पत पर चलने के क्या यही बदला है अपने अपनी जान की फिकर सभी को होती है चाहे भाई बंधू रिष्टेदार हो या नौका समय पर काम आते हैं वही आदमी है वही रिष्टेदार है और वही भाई है कौर सहाब की लाश देख और बेज सिंग को आफत में फसा जान धीरे धीरे लॉंडियों ने खिसक न शुरू किया कई तो तारा को खुजने का बहाना करके चले गई कई देखे इधर कोई छिपा तो नहीं ये कहकर आड़मे हो गई और मौका पाप ने घर में जाकर छिप गई और कोई बिना कुछ कहे चीक मार कर सामने से हट गई और पीछा देख कर भाग गई अगर किसी दूसे की लाश होती तो शायद किसी तरह बचने की उमीद भी होती मगर यहां तो महराज के लड़की की लाश थी ना मालूम इसके लिए कितने आदमी मारे जाएंगे ऐसे मौके पर मालिक का साथ देना बड़े जीवट का काम है हाँ अगर मर्दों की मंडली होती तो शायद दो एक आदमी रह भी जाते मगर औरतों का इतना बड़ा कलेजा कहां अब उस लाश के पास के वल बेचारा बीर सिंग रह गया वे आदे घंडे तक उस जगा खड़ा कुछ सोचता रहा आखिर सुच लाश को उठा कर उस सरफ चला जिधर के दर्खत बहुत ही घंए और गुंचान थे और जिधर लोगों की आमदर्फत बहुत कम होती थी बीर सिंग ने उस गुंचान और भयानक जगा पर पहुँच कर उस लाश को एक जगा रख दिया और वहां से लोट कर उस तरफ गया जिधर मालियों के रहने के लिए एक अच्चा मकान फूस की छामनी का बना हुआ था अब बिजली चमकने और छोटी छोटी बूंदे भी पढ़ने लगी बीर सिंग एक माली की जोपड़ी में पहुँचा माली को गहरी नीन में पाया एक तरफ कोने में दो तिन कुदाल और फरसे पड़े हुए थे बीर सिंग ने एक कुदाल उठा लिया और फिर उस जगा गया जहां लाज छोड़ आया था इस समय तक वर्षा अच्छी तरह होने लगी थी और चारो तरफ अंदिकार में हो रहा था कभी-कभी बिजली चमकती थी तो जमीन दिखाई दे जाती नहीं तो एक पैर भी आगे रखना मुश्किल था बिर्षिंग को उस लाज का पता लगाना कठिन हो गया जिसे उस जगा रख गया था वे चाहता था कि उस लाज के पास पहुँचकर कुदार से जमीन खो दे और जहां तक जल्द हो सके उसे जमीन में गार दे मगर ना हो सका क्योंकि इस अधेरी रात में आजार ढूनने और सर पटकने पर भी वे लाश न मिली जब जब विजली चमकती वे उस निशान को अच्छी तरह पहचानता जिसके पास उस लाश को छोड़ गया था मगर ताजू की बात थी कि लाश उसे दिखाई नहीं पड़ी पानी जादा बरसने के कारण बीर सिंग को कश्ट उठाना पड़ा एक दो तारह की फिकर ने उसे बेकाम कर दिया था दूसरे कुमर सहब की लाश ना पाने से वे अपनी जिंदगी से भी नाउमिद हो गया था और अपने को तारह का पता लगाने लायक नहीं समझता था बेशक उसे अपने मालिक महराज और कुमर सहब की बहुत महबत थी मगर इस समय वह यही चाहता था कि कुमर सहब की लाश शिपा दी जाए और असली खुनी का पता लगाने के बाद ही यह भेज सबों पर खोला जाए लेकिन ये ना हो सका क्योंकि कौर साहब की लाश जब तक वै कुदाल लेकर आए इसी बीच में अश्र रूप से गयव हो गई थी बीसिंग हैरान और परिशान उस लाश के चारों तरफ खोज रहा था एका एक बाग के फाटक की तरफ उसे कुछ रोशनी नजर आई और वै उसी तरफ देखने लगा पर रोशनी भी उसी की तरफ आ रही थी जब बाग के अंदर पहुँची तो मालुम हुआ कि दो मशालों की रोशनी में कई आदमी मुम जामिक अच्छाता लगाए और मशालों को भी छाते की यार में लिए बारादरी की तरफ चले आ रहे हैं मुनासिफ समझ कर बीर सिंग वहां से हटा और उन आदमियों के पहले ही बारादरी में जाप पहुँचा बारादरी में पहुचते ही उसे देखा कि पीछी की तरफ तोशे खाना था वे उसमें चला किया और गीले कपड़े उतार दिये सुखे कपड़े पहनने की नौबत नहीं आई थी कि रोशनी लिये वे लोग बारादरी में आ पहुँचे बेर सिंग के वल सुखी धोती पहन कर उन लोगों के सामने आया सभी ने जुक कर सलाम किया इन आदमियों में तो महराज करन सिंग की मुसाहब थे अरे बाकी के आठ महराज के खास गुलाम थे महराज करन सिंग के यहां बेर सिंग की अच्छी इज़त थी यही सबब था कि महराज की मुसाहब लोग भी इनका अदब करते थे बीर सिंग की इजट और मिलन सारी तथा नेकियों का हाल आगे चलकर मालूम होगा बीर आप लोगों को इस समय ऐसी आदी तुफान में यहाने की जरूत क्यों पड़ी एक मुसाहब महराज ने आपको याद किया है जी बीर कुछ जरूरी काम है क्या मुसाहब जी हाँ कौहर साहब की दुश्मनों की निसब्द सरकार ने कुछ पूरी खबर सुनी है इससे बहुत ही बेचेन हो रहे हैं बीर पूरी खबर सो क्या मुसाहब यही कि उनकी जिन्दिकी शायद नहीं रही बीर क्या ऐसी बात है मुसाहब कपड़े पहनने के लिए बीर सिंग तोश खाने में गया इसमें यहाँ कोई भी लॉंडी मुझूद नहीं थी जो कुछ काम करती बीर सिंग की परिशानी का हाल लिखना इस किसी को व्यर्थ बढ़ाना है तो भी शोतागंड लोग उपर का हाल सुनकर जरूर समझ गए होंगे कि इसके लिए यह समय कैसा कठिन और भयानत था बीचारी को इतनी महलत भी न मिली कि अपनी स्री तारा का पता तो लगा लेता जिसे वै अपनी जान से भी ज़्यादा चाहता और मानता था बीचिंग कपड़े पहन कर महराज के मुसाहबों और आद्मियों के साथ रवाना हुआ इसमें पानी का बर्सना बिल्कुल बंध हो गया था और रात एक पहर से भी कम रह गए थी बीचिंग खास महल की तरफ जा रहा था बगर तरह तरह के ख्यालों ने उसे अपने आपे से बाहर का रखा था अर्थात वे अपने विचारों में ऐसा लेन हो रहा था कितर्म बदन के सुद नहीं थी केवल मशाल की रोशनी में महराज के आत्मियों के पीछे चले जाने की खबर थी बिर सिंग कभी तो तारा के ख्याल में डूब जाता और कभी सोचने लगता कि वैकाय कहां गायव हो गई या किसाफत में फस गई और कभी उसका ध्यान कौर साब की लाश की तरफ जाता और जो जो ताचु की बाते हो चुकी थी उन्हें याद करके और उनके नतीजे के साथ अपने और अपने रिष्टेदारों पर भी आफ़ताई हुई जान उसका मजबूत कलेजा काम जाता क्योंकि बदनामी के साथ अपनी जान देना वे बहुत ही बुरा समझता था और लड़ाई में वीरता दिखाने के समय वे अपनी जान की कुछ भी गदर नहीं करता था इसी के साथ साथ वे जमाने की चाल बाजियों पर भी द्यान देता था और अपनी लॉंडियों की बे मुरवत्ती याद कर क्रोध की मारे दात पीशने लगता था कभी कभी वे इस पात को भी सोचता कि आज महराज ने इतने आदमियों को भीज कर मुझे क्यों बुलवाया इस काम के लिए तो एक अधना नौकर काफी था खैर इस पात का तो जवाब देकर अपने दिल को समझा देता कि इसमें महराज पर आफट आई है बीटे की गम में उनका मिचाज बदल गया होगा खबराट के मारे मेर बुलाने के लिए इतने आदमियों को उन्होंने भेश दिया होगा इन्ही सब बातों को सोचते हुए महराज के आदमियों की पीछी पीछी बीर सिंग जा रहा था जब उस अंगूर के जाड़े के पास पहुँचा जिसका जिकर कई दफे उपर आ चुका है यज जगह आपने निर्दई बाप के हास में हाथ से विचारी तारा ने अपनी चांस सौपी थी या जिस जगह कुआर सूरज सिंग की लाश पाई गई थी तो एका एक दोनों मश लाश पड़ी हुई दिक ताचुब करने लगा चाहिए लाश बिना सिर्की थी तो भी बेर सिंग के साथ ही साथ महराज के आदमियों ने भी पहचान लिया कि कुआर साहब की लाश है अब बेर सिंग के ताचुब का कोई ठीका ना ना रहा है क्योंकि इसी लाश को उठा कर गालने के लिए एकांत में ले गया था और जब माले की जोपड़ी में से कुदार लेकर आया तो वहां से गाय पाया था देर तक ढूनने पर भी जो लाश उसे नहीं मिली अब एका-एक उसकी लाश को फिर उसी ठिकानी देखता है जहां पहले देखा था या जहां से उठा कर गालने के लिए एकांत में ले गया था महराज के आदमियों ने इस लाश को देखकर रोना और चिल्लाना श्रू किया खूब ही गुलशोर मचा अपनी अपनी जोपड़ियों में बेखबर सोय हुए माली भी सब जाक पड़े और उसी जगा पहुचकर रोने और चिल्लान कर दो